Hello friends, welcome to NS classes. My name is Neetu. आज हम बात करेंगे टेस्ट सीरीज़ ट्वेल्व के बारे में। और अभी तक अगर आपने से किसी ने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो, H T T P dot T dot me H date exam. अगर आप इस पर जाओगे तो सारे बच्चे वही आपको मिलेंगे जो HTET computer science की प्रिपरेशन कर रहे हैं। वहाँ पे जाके जो है आप अपने डाउट्स जो है और डे टू डेट आपको अपडेट जो है वहाँ पर मिलती रहेंगी, ठीक है। तो चलिए अपनी आज की क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, in a spreadsheet a dash is a number you use you will use in a calculation. ठीक है, ये बोल रहा है स्प्रेडशीट की बात हो रही है तो आपको समझ जाना चाहिए कि हम एक्सेल की बात कर रहे हैं। ठीक है, एक्सेल में हम स्प्रेडशीट यूज़ करते हैं। ये बोल रहा है कि आप कौन सा नंबर यूज़ करते हो कैलकुलेशन के लिए। तो क्या आप लेबल का यूज़ करोगे, क्या आप सेल का यूज़ करते हो, क्या फील्ड का यूज़ करते हो, क्या यूज़ करते हो कैलकुलेशन के लिए? कोई ना कोई वैल्यू तो हमें चाहिए ना। जब हम कैलकुलेशन करते हैं, प्लस माइनस जोड़ घटा गुणा भाग जो भी करेंगे तो आपके पास क्या होनी चाहिए, वैल्यू होनी चाहिए। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या आ जाएगा भाई, फोर्थ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, micro micro computer hardware consist of three basic category of physical equipment. ठीक है, आपके पास कंप्यूटर है, कंप्यूटर हार्डवेयर, उसके उसके लिए आप, आपके पास तीन बेसिक कौन सी कैटेगरी होनी चाहिए फिजिकल इक्विपमेंट की। ठीक है, जैसा कि आप हमेशा की तरह करते हो, ये जो है आपका टेस्ट ही है। ठीक है, और आपको जो मार्किंग करनी है खुद की फिफ्टीन में से करनी है, साथ के साथ मार्किंग करते हुए चलो और देखो कि आपके जो मार्क्स हैं वो कितने आते हैं। ठीक है, पहले ऑप्शन में बोल रहा है keyboard, monitor, hard drive. Second में बोल रहा है system unit, input output devices और मेमोरी। थर्ड में बोल रहा है system unit, input output devices, secondary storage. Fourth में बोल रहा है system unit, primary storage, secondary storage. ठीक है, तो आपका कौन सी थ्री बेसिक कैटेगरी होनी चाहिए भाई? तो आपका सिस्टम यूनिट होना चाहिए, इनपुट आउटपुट डिवाइसेज होनी चाहिए और आपकी मेमोरी होनी चाहिए। तो यहाँ पर आपका जो आंसर है वो क्या आ जाएगा भाई, सेकंड। ठीक है, तो सेकंड ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल करेक्ट होगा, क्योंकि बेसिक कैटेगरी की बात करें तो बेसिक में जो बेसिक्स नीड होती है, जैसे कहते हैं ना रोटी कपड़ा और मकान, वही पूरी होंगी तभी तो आप बाद में कुछ कर पाओगे। तो यहाँ पर जो बेसिक है वो आपका क्या आ जाएगा, ये सेकंड ऑप्शन। ठीक है, थर्ड क्वेश्चन देखो, click dash check box of transition in a slide group of an animation tab if you want to move a slide automatically after stipulated time. ठीक है, तो आप क्या यूज़ करोगे, ट्रांजिशन टाइमर यूज़ करोगे, automatically after transition after automatic timer, none of these. यहाँ पर आप क्या यूज़ करोगे, ठीक है, तो यहाँ पर आप यूज़ करोगे ऑटोमेटिकली आफ्टर, मतलब ऑटोमेटिकली हो जाएगा जब आप क्लिक करोगे चेक बॉक्स पे, ट्रांजिशन पे, जब आप स्लाइड ग्रुप करवा रहे हो एनिमेशन टैब, तो जो स्लाइड है वो ऑटोमेटिकली क्या होती रहेंगी, मूव होती रहेंगी। तो यहाँ पर जो आपका आंसर है वो क्या आ जाएगा भाई, सेकंड, यानी कि ऑटोमेटिकली आफ्टर। ठीक है, फोर्थ क्वेश्चन देखो, फॉर क्रिएटिंग अ डॉक्यूमेंट, जब आप किसी डॉक्यूमेंट को क्रिएट करवा रहे हो, you use dash command at a file menu. मतलब आप किसी डॉक्यूमेंट को क्रिएट करवा रहे हो, क्रिएट करवाने के लिए कौन सी फाइल पे क्लिक करोगे भाई, ओपन करवाओगे। ओपन करवाने के लिए वो डॉक्यूमेंट पहले सेव तो होना चाहिए ना, ठीक है। क्लोज करवाओगे, क्लोज होने के लिए आप तो डॉक्यूमेंट को क्रिएट करवा रहे हो, क्लोज नहीं करवा रहे, ठीक है। न्यू, न्यू पे क्लिक करोगे, न्यू कमांड पे क्लिक करोगे ताकि आपके पास एक नया डॉक्यूमेंट जो है आए, जिसको आप क्या कर सको, क्रिएट कर सको, ठीक है। सेव करने के लिए जो भी डॉक्यूमेंट पहले से आप उसको सेव करते हो, लेकिन यहाँ पर क्रिएट की बात हो रही है तो आपका आंसर क्या आ जाएगा भाई, न्यू। फिफ्थ क्वेश्चन देखो, all of the, all of the following are included in removable media except, मतलब इनमें से कौन सा ऐसा है जो रिमूवेबल मीडिया है, ठीक है, मतलब जिसको आप रिमूव करवा सकते हो, जिसको जिसको आप हटा सकते हो, ठीक है, कि कौन सा है अभी ऐसा। सी डी रोम है, सी डी रोम की फुल फॉर्म क्या होगी, compact disc read only memory. डिस्केटी है, डीवीडीज़ है और हार्ड डिस्क ड्राइव है, ठीक है। तो हार्ड डिस्क ड्राइव को आप क्या करवा सकते हो, रिमूव करवा सकते हो। कहते हैं ना हार्ड डिस्क ड्राइव हमने लगा दी, हार्ड डिस्क ड्राइव का साइज़ हमने बढ़ा दिया, हार्ड डिस्क ड्राइव डाल के जो है हमने जो अपना डेटा था वो हार्ड डिस्क में ले लिया, ठीक है। करते हो ना आप लैपटॉप में, कंप्यूटर में ऐसा, तो यहाँ पर जो आपका आंसर है वो क्या आ जाएगा भाई, फोर्थ। सिक्स क्वेश्चन देखो, which type of software is similar to an accountant worksheet. इसमें से ऐसा कौन सा है सिमिलर है जो अकाउंटेंट वर्कशीट, वर्कशीट की बात हो रही है, वर्कशीट में आप क्या एक्सेल की बात करोगे, एक्सेल होगा तो आप क्या यूज़ करोगे भाई, वर्ड प्रोसेसिंग तो यूज़ करने से रहे, डेटाबेस यूज़ नहीं करोगे, किस चीज़ का यूज़ करोगे, स्प्रेडशीट का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर जो आपका आंसर है वो क्या आ जाएगा भाई, स्प्रेडशीट आ जाएगा। ग्राफिक्स अलग होता है, फाइल मैनेजर अलग होता है। तो यहाँ पर जो आपका ऑप्शन सी है, ऑप्शन थर्ड है, वो क्या होगा, करेक्ट होगा, ठीक है। हाँ जी, सेवन्थ क्वेश्चन देखो, द बैकग्राउंड, सेवन्थ क्वेश्चन में बात कर रहा है the background of any Word document, जो बैकग्राउंड है वर्ड डॉक्यूमेंट का वो क्या होगा, is always of white colour, हमेशा सफ़ेद कलर में होता है। Is the colour present under the option menu, जो कलर उसके अंदर प्रेजेंट है वो ऑप्शन मेन्यू में प्रेजेंट है। Is always the same for the entire document and, मतलब जो उसका कलर है वो एंटायर डॉक्यूमेंट के जैसा है। Can have any colour of you choose, मतलब आप कोई भी कलर ले सकते हो, जो आप अपनी मर्जी से कोई भी कलर चूज कर सकते हो, या नन ऑफ दीज, ठीक है। तो यहाँ पर इसका आंसर क्या होगा भाई, background of Word document, Word document का बैकग्राउंड जो है वो आप अपनी मर्जी से सेट करवा सकते हो, अपनी मर्जी से लेते हो। तो यहाँ पर जो फोर्थ ऑप्शन है यानी कि can have any colour you choose, मतलब आप अपनी मर्जी से, आपको सफ़ेद पसंद है, आपको काला पसंद है, आपको नीला पसंद है, आपको लाल पसंद है, पीला पसंद है, आप अपनी मर्जी से कोई भी बैकग्राउंड जो है वो चूज़ कर सकते हो, ठीक है। एट्थ क्वेश्चन देखो, द नेटवर्क कनेक्टिंग, जो नेटवर्क कनेक्टिंग की बात कर रहा है several computers all over the world, जो सेवरल कंप्यूटर हैं वो एक दूसरे से कनेक्ट होंगे। कैसे कनेक्ट होंगे भाई, इंटरनेट के थ्रू, इंटरनेट के through, A R P net, network या लैन, ठीक है।
तो किसके थ्रू होंगे भाई? इंटरनेट के थ्रू होंगे। तो यहाँ पर जो आपका आंसर है वो क्या आ जाएगा? बी आ जाएगा, सेकंड आ जाएगा। जितने भी नेटवर्क हैं वो आपके किसके थ्रू होते हैं? इंटरनेट के। अगर आपके फ़ोन में, लैपटॉप में इंटरनेट नहीं है तो क्या आप कुछ कर सकते हो? सिर्फ आपका जो फ़ोन है वो इनकमिंग और आउटगोइंग के रहेगा, या फिर आप मैसेजेस कर सकते हो ऑफलाइन, ठीक है। लेकिन आपके पास इंटरनेट है तो आप बहुत सारे नेटवर्क के साथ कनेक्ट कर सकते हो, बहुत सारी जगह बात कर सकते हो, व्हाट्सअप यूज़ कर सकते हो, टेलीग्राम यूज़ कर सकते हो, आप जो है इंस्टा यूज़ कर सकते हो, फेसबुक यूज़ कर सकते हो। अदरवाइज़ अगर नेट इंटरनेट नहीं है तो क्या आप ये सारी चीज़ें यूज़ कर पाओगे? नहीं कर पाओगे। तो आपका आंसर क्या आएगा भाई? सेकंड, ठीक है। हाँ जी, नाइन्थ क्वेश्चन देखो, only dash program become active even though we can open many program at a time. आप कितने प्रोग्राम को जो है एट टाइम के कितने प्रोग्राम को ओपन कर सकते हो भाई? थ्री प्रोग्राम को कर सकते हो। तो आपका आंसर जो है वो क्या होगा भाई? सेकंड, ठीक है। हाँ जी, टेंथ क्वेश्चन देखो, इन विंडोज़, विंडोज़ में by default the file when deleted. Windows में अगर आप बाय डिफ़ॉल्ट फाइल को सेंड डिलीट कर दो, और अब अगर आप कोई भी फाइल को डिलीट करवा रहे हो, ठीक है, अगर आपने कोई भी फाइल को डिलीट किया है तो बाय डिफ़ॉल्ट वो कहाँ पर जाएगी भाई? कहाँ पर जाती है? डस्टबिन में जाती है, रिसाइकिल बिन में जाती है, वेस्ट बिन में जाती है, रिसाइकिल बिन में जाएगी, नन ऑफ these. तो कहाँ पर जाती है भाई? रिसाइकिल बिन में जाती है। डस्टबिन तो हमारे घरों में होता है जहाँ पर हम कूड़ा डालते हैं। ऐसे ही जो है कंप्यूटर के अंदर कूड़ादान होता है जिसका नाम क्या होता है भाई? रिसाइकल बिन होता है। अगर आपसे गलती से फाइल हो गई तो आप वहाँ पर जाके जो है उसको एक्सट्रैक्ट भी कर सकते हो, वापस अपने कंप्यूटर में ले भी सकते हो। अगर आपको वो कूड़ा लगता है जो है फालतू की है तो आप रिसाइकिल बिन में जाके उसको भी वहाँ से डिलीट कर सकते हो परमानेंटली, ठीक है। हाँ जी, इलेवेंथ क्वेश्चन देखो, when the margin on both side, यहाँ पर बात कर रहा है, ये आपका पेज है और जो मार्जिन है यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर हर जगह जो मार्जिन है वो क्या है? स्ट्रेट है और इक्वल है, मतलब स्ट्रेट है और इक्वल साइज है। यहाँ पर एक एम एम है, यहाँ पर भी एक एम एम, ठीक है। Then there is in document, document जो है वो क्या होगा? फुल जस्टिफिकेशन होगा, फुल अलाइनमेंट होगा, फुल लेफ्ट जस्टिफिकेशन होगा, राइट जस्टिफिकेशन होगा या नन ऑफ these होगा, ठीक है। तो वो जो होगा वो आपका क्या होगा? फुल जस्टिफिकेशन होगा। तो आपका आंसर क्या होगा भाई? फर्स्ट, ठीक है। ट्वेल्थ क्वेश्चन देखो, which of the following is an operating system. इसमें से ऐसा कौन सा है जो ऑपरेटिंग सिस्टम है? M S window operating system है, बिल्कुल है। मैक ऑपरेटिंग सिस्टम है, बिल्कुल है। M S DOS operating system है, बिल्कुल है। विंडो एन टी ये भी आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो यहाँ पर जो आपका आंसर है वो क्या आ जाएगा? फिफ्थ आ जाएगा, ऑल ऑफ this. ये सारे के सारे क्या हैं भाई? आपके ऑपरेटिंग सिस्टम हैं। थर्टीन क्वेश्चन देखो, all of the following are included in typical computer programming language which are in use currently except, ठीक है। तो क्या होगा भाई? जितने भी आपके टिपिकल कंप्यूटर प्रोग्राम हैं वो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो रन हो रही हैं एक्सपेक्ट किसमें, uh, किसको छोड़ के जो है वो रन हो रही हैं, किसकी छोड़ के रन हो रही है? आप सबको पता है आजकल जो है user high level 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 language को यूज़ करता है। तो सी प्लस प्लस क्या है? High level object oriented programming language है। जावा क्या है? हाई लेवल है। विजुअल बेसिक क्या है? हाई लेवल है। मशीन लैंग्वेज, मशीन लैंग्वेज जो है वो बहुत पहले यूज़ होती थी, फर्स्ट जनरेशन में यूज़ होती थी, ठीक है। तो सेकंड में भी आपकी हाई लेवल आ गई थी। तो मशीन लैंग्वेज को आजकल कोई भी यूज़ नहीं करता है। तो यहाँ पर एक्सेप्ट की बात हो रही है तो यहाँ पर आपका आंसर क्या आ जाएगा अभी फोर्थ आ जाएगा, यानी कि मशीन लैंग्वेज आ जाएगी। तो आपका आंसर क्या होगा भाई? डी, ठीक है। फोर्टीन क्वेश्चन देखो, terminal that can not process any information is called. मतलब ऐसा कौन सा टर्मिनल है जो प्रोसेस नहीं होता, कोई भी इंफॉर्मेशन को प्रोसेस नहीं करता। तो मैंने आपको तीन तरीके के टर्मिनल बताए थे, कौन-कौन से टर्मिनल थे भाई वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, किसको याद है किसको याद नहीं है। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे सारे के सारे बच्चे कि जो टर्मिनल हैं वो तीन टाइप के होते हैं। और यहाँ पर बात कर रहा है कि ऐसा कौन सा टर्मिनल है जिसको हम, अ, क्या नहीं कर सकते, प्रोसेस नहीं कर सकते, कोई भी इंफॉर्मेशन को प्रोसेस नहीं करवा सकते। कौन इंफॉर्मेशन को प्रोसेस नहीं करवा सकते भाई, कोई बताएगा? तो मैंने तीन तरीके के टर्मिनल बताए थे, डंप बताया था, ठीक है, इंटेलिजेंट बताया था, स्मार्ट स्मार्ट बताया था, ठीक है। और मैंने बताया था डंप टर्मिनल जो होता है वो सिर्फ एक सेंडर से रिसीवर को मैसेज भेजने के काम आता है, उसको ये नहीं पता कि वो क्या इन्फॉर्मेशन भेज रहा है, सिर्फ वो पैकेट लेता है और रिसीवर को भेज देता है। उसका काम ना तो इन्फॉर्मेशन को प्रोसेस करना होता है ना ही कुछ और होता है, ठीक है। तो डंप टर्मिनल जो है वो प्रोसेस को क्या नहीं करता, वो जो है इंफॉर्मेशन को प्रोसेस नहीं करता, ठीक है। हाँ जी, हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, what happen when you press control plus V. Control plus V जब आप प्रेस करोगे तो क्या क्या होगा, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन देखो, capital V letter is typed into your document at the cursor point, मतलब कैपिटल वी टाइप हो जाएगा। जैसे ही आपने कंट्रोल प्लस we किया तो आपके उसमें डॉक्यूमेंट में कैपिटल वी टाइप हो जाएगा, ठीक है, तो गलत होगा। सेकेंड ऑप्शन बोल रहा है the selected item is pasted, selected item जो है वो पेस्ट हो जाएगा क्लिप बोर्ड पे। The selected item is pasted to clipboard, ठीक है। The selected drawing object are distributed vertically on the page, जो सिलेक्टेड ड्राइंग ऑब्जेक्ट हैं वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे वर्टिकली, ठीक है, ऑन the page या नन ऑफ these. क्या होगा भाई जब आप control plus V, control plus V press करोगे तो क्या होगा, सिलेक्टेड आइटम जो है वो क्लिप बोर्ड पे क्या हो जाएगा, पेस्ट हो जाएगा। तो आपका आंसर क्या आएगा भाई, सेकंड, ठीक है। तो I hope आपको आज के फिफ्टीन क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे, लगे हैं तो फटाफट कमेंट करके बता दो भाई आपके जो है फिफ्टीन में से कितने मार्क्स आए हैं और आपने जो है इम्प्रूव किया है या नहीं किया, कैसे आज के आज के आपको क्वेश्चन कैसे लगे, सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। अगर अच्छे लगे हैं तो चैनल को एक लाइक और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलो, और अपने फ्रेंड्स के साथ आज की जो क्लास है उसको बिल्कुल शेयर करो ताकि वो भी जो है कुछ नया सीख सकें, ठीक है। तो फिर मिलेंगे ऐसे ही नई क्लास के साथ, तब तक के लिए बाय एंड thank you.